नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस यूट्यूब चैनल knowledgeknorr में। दोस्तों, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा ट्वीट किया गया है, जिसमें चेयरमैन ऑफ रेलवे बोर्ड के द्वारा बताया गया है कि भारतीय रेलवे पूरे विश्व में पहली बार डायरेक्ट solar plant से ट्रेनों को चलाने जा रही है। यानी कि पूरे विश्व में ऐसा पहली बार हो रहा है जहां पर डायरेक्ट solar plant से ट्रेनें चला करेंगी। दोस्तों, ऐसा इसलिए क्योंकि अभी तक solar plant से पूरे देश में या पूरे विश्व में कहिए घरों में बिजली मिलती थी, ऑफिस वगैरह में बिजली मिलती थी, लेकिन अभी तक किसी भी देश ने डायरेक्ट solar plant से ट्रेनों को नहीं चलाया है। इसीलिए यह खिताब भारतीय रेलवे के पास आने जा रहा है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर solar plant किस तरह से काम करते हैं, भारतीय रेलवे यहाँ प्लांट को कैसे सेटअप की है, कितनी बिजली मिलेगी इससे, इसका यूज किस तरह से किया जाएगा, एक एक चीज को बड़े ही विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, अभी भारतीय रेलवे कुछ साल पहले ट्रेन के कोच के ऊपर कुछ सोलर पैनल को लगाकर इससे प्राप्त इलेक्ट्रिसिटी से ट्रेन के कोच के नीचे लगे पंखे और लाइट वगैरह को चलाया करते थे। लेकिन यहाँ पर इससे प्राप्त इलेक्ट्रिसिटी इतनी कम थी कि उससे पूरे ट्रेन को नहीं चलाया जा सकता था। फिर भारतीय रेलवे ने भेल के सहयोग से मध्य प्रदेश के बीना में अपने खाली पड़े जमीन पर इस तरह से प्लांट सेटअप की, solar plant, जहां पर बहुत सारे सोलर पैनल थे और यहां पर इससे 1.7 मेगावाट का इलेक्ट्रिसिटी मिलने लगी। यानी कि इस 1.7 मेगावाट के इलेक्ट्रिसिटी से ट्रेन को चलाया जाएगा। हालांकि यह इलेक्ट्रिसिटी तो बहुत कम है ट्रेन को चलाने के लिए, लेकिन यहाँ पर यह प्रायोगिक तौर पर है और सब कुछ ठीक रहा तो भारतीय रेलवे यहाँ पर 3 गीगावाट का सोलर पैनल इंस्टॉल करने जा रही है अपने खाली पड़े जमीन पर और उसी से ट्रेनों को चलाया जाएगा। इससे यहाँ पर भारतीय रेलवे को हर साल 1.73 करोड़ रुपए के इलेक्ट्रिसिटी बिल की बचत होगी। तो दोस्तों, हम जानते हैं कि आखिर ये सोलर पैनल कैसे काम करते हैं, इससे इलेक्ट्रिसिटी कैसे मिलती है और यहाँ पर ये जो प्लांट किस प्रकार से स्थापित किया गया है। दोस्तों, इस बात को समझने के लिए सबसे पहले आप यह समझिए कि आखिर ये सोलर पैनल काम कैसे करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सोलर पैनल है, इस पे सनलाइट डायरेक्ट पड़ रही है। इस पैनल के अंदर बहुत सारे सेल होते हैं, सेल का एक समूह होता है और इसमें जो है इलेक्ट्रॉन्स और होल्स होते हैं। जैसे ही ये सनलाइट इस पे पड़ती है तो इलेक्ट्रॉन्स होल्स की ओर जो है आकर्षित होते हैं, यानी कि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होने लगते हैं तो हमें इलेक्ट्रिसिटी मिलने लगती है और इसी का यूज solar plant में किया जाता है। तो इस बात को समझने के लिए आप इस ड्राइंग को देखिए। सबसे पहले एक ये सोलर पैनल है, ये किसी बेस पर फिक्स है। तो दोस्तों, इसकी आउटपुट को समझने के लिए सन की जो है डायरेक्शन को समझना पड़ेगा पहले। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सुबह का जो है 8 बज रहा है और यहाँ पर ये सूरज की रोशनी इस पे पड़ रही है, लेकिन यहाँ पर प्रॉपर हमें आउटपुट नहीं मिलेगी क्योंकि ये सूरज की रोशनी सीधे यहाँ पर नहीं पड़ रही है। फिर जैसे ही ये 12 बजा तो यहाँ पर ये सूरज की रोशनी सीधे पड़ रही है, तो इस दौरान हमें पूरी आउटपुट इससे मिलेगी। और जैसे जैसे शाम होते जाएगी तो यहाँ पर देख सकते हैं फिर से डायरेक्शन चेंज हो गया, तो हमें आउटपुट उतनी नहीं मिलेगी।
तो दोस्तों यहाँ पर ये जो फिक्स सोलर पैनल है इसमें दिक्कत यही होता है कि हमें एक जो है हमेशा एक समान आउटपुट नहीं मिल पाता, इसीलिए जो solar plant होते हैं उसमें ये जो सोलर पैनल होते हैं इसे सोलर ट्रैकर के ऊपर रखा जाता है। सोलर ट्रैकर क्या करते हैं कि ये सन को फॉलो करते हैं, यानी कि जैसे जैसे ये डायरेक्शन सन का चेंज होगा ये पैनल अपने इधर से घूमते जाते हैं और इस तरह से जैसे जैसे डायरेक्शन सूरज का चेंज होगा ये पैनल भी अपने आप को चेंज करते जाते हैं। तो जहां भी solar plant स्थापित किया जाता है उसे इस तरह से ट्रैकर पे रखा जाता है। अब हम समझते हैं कि भारतीय रेलवे यहाँ पर किस तरह से प्लांट को सेटअप कर रही है। तो दोस्तों ये देखिए ये ड्राइंग है जहां पर दिखाया गया है कि कैसे ये सोलर पैनल काम करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बहुत सारे सोलर पैनल का ये ग्रुप है, जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हैं। ये जो पीवी सोलर है यानी कि फोटोवोल्टिक सोलर है, ये सारे सोलर को प्लस का माइनस, माइनस का प्लस ऐसे करके इसको जो है कनेक्ट कर दिया जाता है और सभी का एक आउटपुट निकाला जाता है और इसे निकाल के बक बूस्ट कन्वर्टर को दिया जाता है। आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि सोलर ट्रैकर सिस्टम ये ग्रीन कलर का दिखाया गया है, सारे पैनल सोलर ट्रैकर सिस्टम पे रखे गए हैं और इसका जो आउटपुट आता है बक बूस्ट कन्वर्टर में आता है। ये बक बूस्ट कन्वर्टर क्या होता है कि एक प्रकार का मैक्सिमम पावर को बनाए रखता है, यानी कि ये डीसी टू डीसी कन्वर्टर है। यहाँ पर आप जरूर जानना चाहेंगे कि डीसी से डीसी कन्वर्ट में करने से क्या फायदा, तो यह इसका काम यही है कि हमें एक मैक्सिमम जो है पावर यहाँ पर चाहिए जो कि एक पीक पॉइंट है, तो इसीलिए इसका यूज किया जाता है। इस बात को आपको समझने के लिए यहाँ पर इस ड्राइंग को देखिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पावर is equal to होता है V into आई, यानी कि यहाँ ये करंट का ये डायरेक्शन है, ये वोल्टेज का डायरेक्शन है। तो मान लीजिए कि इस पी पॉइंट पर यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फोर है और करंट यहाँ पर फोर है और यहाँ वोल्टेज मान लीजिए कि ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व इंटू फोर हो जाएगा फोर्टी एट वाट, यानी कि इस पी पॉइंट पर फोर्टी एट वाट मिल रहा है। जैसे ही हम डायरेक्शन को चेंज कर देते हैं, यानी कि इधर से डायरेक्शन चेंज हो रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये थ्री पर आ गया, ये आ गया फिफ्टीन पे, तो फोर्टी फाइव वाट हो गया, यानी कि ये कम हो गया। यहाँ पर ये पी पॉइंट जो है मैक्सिमम जो है आउटपुट हमें देता है। तो ये जो बक बूस्ट कन्वर्टर होता है एक मैक्सिमम या एमपीपीटी जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें मैक्सिमम आउटपुट जो है ये जो इस पॉइंट को मेंटेन करता है, यानी कि चाहे डायरेक्शन कहीं भी हो, पॉइंट कोई भी चेंज होता रहे, हमें एक मैक्सिमम जो है आउटपुट यहाँ पर मिलेगा। ये जो आउटपुट होता है डीसी वोल्टेज होता है, यानी कि सोलर से जो हमें प्राप्त होता है वो डीसी होता है। इस डीसी को जो है हम यहाँ पर बस कन्वर्टर जो कपलर के पास देते हैं। बस कपलर एक ऐसा होता है कि कपलिंग समझिए, यानी कि जोड़ने के लिए, क्योंकि एक वायर यहाँ से आया और एक वायर यहाँ से आया बैटरी में जाता है। दोस्तों solar plant में जो ये बैटरी होता है ये ऑप्शनल होता है। ऑप्शनल कहने का मतलब कि जो solar plant होते हैं वो बहुत बड़े-बड़े होते हैं और ये जो solar plant होते हैं सिर्फ दिन में ही काम करते हैं, रात में ये काम नहीं करते हैं।
क्योंकि ये धूप आना बंद हो जाएगा तो ये solar plant तो ये शट डाउन हो जाएंगे। तो यहाँ पर बैकअप के लिए बैटरी यूज किया जाता है, लेकिन अगर प्लांट बहुत बड़ा हो तो यहाँ पर बैटरी को यूज नहीं कर सकते, क्योंकि ये बैटरी बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं, बहुत महंगे, इनका मेंटेनेंस जो है चार पाँच साल तक ये चलते हैं, उसके बाद फिर से चेंज करना। तो इस तरह से इतने बड़े पावर प्लांट के लिए बैटरी रखना बहुत महंगा होता है। तो अक्सर जो है बड़े प्लांट में जो solar plant होते हैं वहाँ पर बैटरी का यूज नहीं किया जाता, यानी कि रात में ये जो ग्रिड से सप्लाई लेकर अपने आप को मेंटेन करते हैं और दिन में फिर जैसे ही सूरज उगती है तो ये इलेक्ट्रिसिटी देना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर ये ऑप्शनल दिखाया गया है, जो दो तीन मेगावाट से ऊपर के प्लांट होते हैं उसमें बैटरी वगैरह नहीं होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बैटरी जुड़ने के बाद ये जो डीसी आउटपुट है इसको यहाँ पर इन्वर्टर के पास भेजा जाता है। ये जो इन्वर्टर है डीसी को एसी में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ से हमको ये एसी वोल्टेज मिल जाता है, इस एसी को ट्रांसफार्मर में भेजा जाता है। यहाँ पर भारतीय रेलवे ये ट्रांसफार्मर का यूज की है, ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर, जो कि इस एसी वोल्टेज को 25 केवी में कन्वर्ट कर देती है। यानी कि 25 केवी का ये जो वोल्टेज है इसे ओएचई में पोस्ट कर दिया जाता है और इस तरह से यहाँ पर ये ओएचई से डायरेक्ट ट्रेनें चला करेंगी। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि किस प्रकार से सोलर पैनल काम करेगी, सोलर पैनल से प्राप्त इलेक्ट्रिसिटी से कैसे यहाँ ट्रेनों को चलाया जाएगा। दोस्तों हालांकि यह 1.7 मेगावाट का जो प्लांट है बहुत ही कम है, क्योंकि एक लोकोमोटिव में जो मोटर होते हैं वह लगभग 800 से 900 किलोवाट तक होते हैं, लगभग कि 1 मेगावाट के बराबर। तो एक ट्रेनों का ट्रायल तो हो जाएगा, यहाँ पर अच्छे से चलेंगी। बाकी अगर और ज़्यादा ट्रेनों को चलाना होगा तो बहुत ज़्यादा मेगावाट का यहाँ पर प्लांट को स्थापित करना होगा। तो यहाँ पर ये जो बीना में प्लांट स्थापित किया जा रहा है उसकी कमीशनिंग वगैरह 10 से 15 दिन में कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर ट्रेनें चलने लगेंगी और धीरे धीरे करके भारतीय रेलवे इस तरह से ट्रेनों को चलाया करेगी। तो उम्मीद है कि आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी कि सोलर पैनल किस तरह से काम करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कैसे मिलती है, भारतीय रेलवे किस तरह से प्लांट को स्थापित करके यहाँ पर पूरे विश्व में रिकॉर्ड बना रही है। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट करके जरूर लिखिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।